पीने के लिए पानी भी नहीं है, जंगल में जीवित रहना मुश्किल है बेनी।
डिंगू, किसी और जंगल में चलते हैं।
सच कहा, ज़िंदा रहने के लिए नौकरी खोजते हैं।
हम दस दिनों से चल रहे हैं, उस बंदर को रास्ता पूछते हैं।
हम दोनों दूसरे जंगल जा रहे हैं और कब तक दूर जाना है?
कौन दोनों? सिर्फ़ तुम यहाँ हो।
देखो, वो भी यहाँ है, बेनी, मेरा दोस्त।
वाह, एक गिरगिट बिल्कुल दिखाई नहीं देता। तुम दोनों चार दिन में जंगल में पहुँच जाओगे। तुम दोनों को वही नौकरी मिल जाएगी।
Thank you so much.
शायद ये वही जंगल है जो बंदर ने हमें बताया था।
बरगद के पेड़ के पास रहेंगे, कल से नौकरी की तलाश शुरू करेंगे। मैं इस तरफ़ जाऊँगा, तुम उस तरफ़ जाओ। मुझे काम खोजने दो और शाम होने से पहले वापस आ जाओ। मैं डिंगू हूँ, दूसरे जंगल से आया हूँ। मैं आलू खोदने में माहिर हूँ। क्या मुझे नौकरी मिल सकती है?
ठीक है, तुम भी खोदकर आलू पा सकते हो। हमें जो आलू मिलेगा उसमें हम तुम्हें हिस्सा देंगे। प्लीज़ ध्यान दीजिए, आज से डिंगू खुदाई और आलू निकालने में हमारे साथ जुड़ रहा है। डिंगू का काम बहुत अच्छा है। आज हमारे पास बहुत सारे आलू है। अब तुम रोज काम पर आ सकते हो।
मुझे आलू खोदने और लाने का काम मिला, क्या तुम्हें नौकरी मिली?
अगर मैं बता दूँ मुझे मेरे लिए नौकरी नहीं मिली तो डिंगू को बुरा लगेगा। आज नहीं तो कल नौकरी मिल ही जाएगी। अभी के लिए मैं बता दूँ कि मुझे नौकरी मिल गई है।
तुम क्या सोच रहे हो बीनी?
ओ हाँ, मुझे भी एक बाग की गुफा में सुरक्षा की नौकरी मिल गई है।
वाह, बढ़िया, हम दोनों को पहले ही दिन नौकरी मिल गई।
मेरे पास भी कोई काम नहीं है। मैं तुम्हें कौन सी नौकरी दे सकता हूँ? मेरे पास तुम्हें देने के लिए कोई काम नहीं है। तुम एक बार बाघ को पूछ लो। क्या तुम मेरे पेट में घुसने का काम ले सकते हो? <laughs> वो भाग गया। यहाँ तुम्हारे लिए कोई जॉब नहीं है। चलो जाओ।
तुम्हें देने के लिए कोई नौकरी नहीं है, कुछ और ट्राई करो।
पिछले दो महीनों से मुझे कोई नौकरी नहीं मिल रही है। नौकरी ढूँढने से मन भटक रहा है।
मेरा लंच गायब हो गया।
कैसे गायब होगा? मैंने सिर्फ़ तुम्हारे लिए रखा था। फिर से देखो।
नहीं, मैंने उसे चेक किया लेकिन वो गायब हो गया। मेरा भी लंच गायब है।
मेरा लंच भी।
हमारे जंगल में आजकल खाने की अक्सर चोरी हो रही है। कल भी जंगली बिल्ली का खाना अचानक गायब हो गया था।
क्या हुआ? आज कोई काम पर क्यों नहीं आया?
डिंगो, सबने तुम्हारे दोस्त बेनी को पकड़ लिया है और उसे एक पेड़ से बाँध दिया है।
क्या? क्या हुआ? वो पेड़ से क्यों बंधा हुआ है?
मुझे भी नहीं मालूम, चलो पता करें।
यहाँ क्या हो रहा है? ये मेरा दोस्त बेनी है, वो क्यों बंधा हुआ है?
हर दिन वो हम में से एक का खाना चुराता था।
आज हमने उसे फंसाया और रंगे हाथ पकड़ लिया। उसे सजा देने के लिए शेर राजा जल्द ही यहाँ आएँगे।
तुमने ऐसा क्यों किया? तुम्हें नौकरी नहीं मिली?
नहीं डिंगू, मैंने तुमसे झूठ बोला। मैंने पूरी कोशिश की लेकिन नौकरी नहीं मिली। मुझे तुमसे खाना मांगने में बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई और इसलिए मैंने चोरी की।
क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? क्या तुम नहीं जानते कि चोरी करना बुरा है?
ओह किंग, बेनी मेरा दोस्त है और हम दोनों नौकरी की तलाश में यहाँ आए थे।
मुझे पता है तुम आलू खोदने का काम करते हो, क्या मैं सही हूँ?
हाँ मेरे आका।
तुमने बहुत सारे आलू खोद कर निकाले और तुम्हारे कारण इस जंगल में कोई भूखा नहीं सोता। लेकिन देखो तुम्हारे दोस्त ने क्या किया, बिना किसी शर्म के उसने दूसरों का खाना चुरा लिया।
वो निश्चित रूप से दोषी है और प्रतिभाशाली भी। उसने अपने टैलेंट का गलत इस्तेमाल किया।
मतलब?
वो रंग बदलने में माहिर है। नौकरी न होने के कारण वो चोरी करता था। वो सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर सका।
अच्छा, फिर इस टैलेंट के लिए मैं उसे क्या जॉब दे सकता हूँ?
हम शिकारियों के निशाने पर रहते हैं। बेनी जासूसी करेगा और उनके मूवमेंट को ट्रैक करेगा और हम सेफ रहेंगे।
बहुत अच्छा पॉइंट। बेनी, क्या तुम हमारे लिए ये काम कर सकते हो?
जो हुक्म मेरे आका, मैं ये प्रॉमिस करता हूँ कि मेरा टैलेंट इस जंगल के काम आए। Thank you so much Dingu.
हम में से हर एक टैलेंटेड है। अगर हम अपने टैलेंट को सही तरीके से लगाएँगे तो ये आपके साथ साथ हमारे देश और हमारे जंगल के काम आएगा। इस पर जरूर सोचना।